नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के छोटे भाई बाबुन बनर्जी बहन से नाराज चल रहे हैं। बाबुन ने बुधवार को कहा कि पार्टी ने पश्चिम बंगाल की हावड़ा लोकसभा सीट से प्रसून बनर्जी को फिर से उम्मीदवार बनाकर ठीक नहीं किया। दिल्ली में मौजूद बाबुन बनर्जी ने कहा, मैं हावड़ा लोकसभा सीट से टीएमसी उम्मीदवार के सिलेक्शन से खुश नहीं हूं। प्रसून बनर्जी सही विकल्प नहीं है। कई सक्षम उम्मीदवार थे जिन्हें नजरअंदाज कर दिया गया। बाबुन ने कहा कि हावड़ा से टीएमसी प्रत्याशी प्रसून बनर्जी दो बार से सांसद हैं। प्रसून ने मेरा जो अपमान किया उसे मैं कभी भूल नहीं सकता। मैं उनके खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने पर विचार कर रहा हूं। मुझे पता है दीदी मेरे फैसले से सहमत नहीं होंगी। हालांकि बाबुन ने भाजपा में जाने के अटकलों से इनकार किया। उन्होंने कहा, जब तक ममता दीदी है मैं कभी पार्टी नहीं छोड़ूंगा और न ही किसी अन्य राजनीतिक दल में शामिल होऊंगा। हाँ, मैं खेल से जुड़ा हूं। मैं कई भाजपा नेताओं को जानता हूं जो खेल से भी जुड़े हुए हैं। पश्चिम बंगाल में कांग्रेस से अलग अकेले चुनाव लड़ने के फैसले के बाद अब टीएमसी मेघालय में भी पार्टी के विरोध में अपने प्रत्याशी खड़े कर रही है। टीएमसी ने मेघालय की तुरा संसदीय सीट से पूर्व मंत्री जैनित संगमा को अपने कैंडिडेट घोषित किया है। कांग्रेस ने यहां से पहले ही सालेंग ए संगमा को अपना उम्मीदवार घोषित किया हुआ है। टीएमसी के इस फैसले के बाद कहा जा रहा है कि ममता बनर्जी विपक्षी इंडिया ब्लॉक से अलग हो सकती हैं। जैनित संगमा पूर्व मुख्यमंत्री मुकुल संगमा के छोटे भाई हैं, जो 2023 के चुनावों से पहले कांग्रेस छोड़कर टीएमसी में शामिल हो गए थे। हालांकि मुकुल संगमा विधानसभा चुनाव में अपनी सीट हार गए। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।